हाय गाइस, अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं रिलेशन Relational Operator के बारे में। ओके, इसमें ऑपरेटर्स होते हैं less than, greater than, less than और equal to, greater, greater than और equal to, equal to, not equal to. ठीक है, एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा लेस देन में, लेस देन में अगर फाइव लेस देन टू अगर ये सही है तो रिजल्ट आएगा ट्रू, अदरवाइज, अदरवाइज फॉल्स। जब हम लोग इसको प्रोग्राम में करते हैं तो आपको ट्रू और फॉल्स नहीं दिखेगा, बल्कि, बल्कि ज़ीरो एंड वन दिखेगा। अगर ज़ीरो है इट मीन्स ये फॉल्स है, अगर वन है तो इट मीन्स ये ट्रू है। ओके, सिमिलरली ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन अगर हम लोग रिलेशन निकालते हैं दो इंटीजर, दो वैल्यूज़ में, दो वेरिएबल्स में, तो उसका वैल्यू हमें ट्रू या फॉल्स में मिलेगा, जो कि वन या ज़ीरो से डेनोट किया हुआ रहेगा। ओके, सिमिलरली लेस देन और equal to, greater than equal to, equal to, not equal to, तो मैं सभी को नहीं दिखाऊंगा, बल्कि मैं कुछ को दिखाता हूँ, बाकी आप, अ, अपना टास्क समझिए कि आपको ये पूरा करना है। ओके, तो चलिए हम लोग देखते हैं कुछ एग्जांपल्स इसका लाइव। यहाँ मैंने प्रोग्राम लिखा हुआ है इंट ए इक्वल मैंने फाइव लिखा हुआ है, बी इक्वल मैंने लिखा हुआ है टू, और सी में मैं ए ग्रेटर देन बी कर रहा हूँ। ए ग्रेटर देन बी यानी कि फाइव ग्रेटर देन बी जो कि ट्रू है, तो हमारा सी का वैल्यू जो आएगा वह कितना आएगा, वन, क्योंकि ये ट्रू है। चलिए हम इसको रन करते हैं। देखिए सी इक्वल आ रहा है वन क्योंकि ये ट्रू है। अगर मैं इसको ग्रेटर देन को अगर लेस देन कर दूँ, ए लेस देन बी, तो ये फॉल्स हो जाएगा और हमारा आउटपुट आएगा zero, C equal zero. Okay, equal equal का एक बहुत लोग कंफ्यूज हो, कंफ्यूज हो जाते हैं इक्वल इक्वल में, तो हम लोग इक्वल इक्वल का एक देख लेते हैं। यहाँ इक्वल इक्वल यानी कि ए इक्वल इक्वल बी यानी कि फाइव इक्वल इक्वल टू, तो इसका आउटपुट आएगा zero, because five equal equal to नहीं होता। फाइव इक्वल इक्वल कहने का मतलब होता है जब भी हम प्रोग्राम में बात करते हैं या फिर चाहे सी हो या सी प्लस प्लस, जब भी हम प्रोग्राम में इक्वल की बात करते हैं, इक्वालिटी की बात करते हैं, तो हमें टू टाइम्स इक्वल इक्वल लिखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वन इक्वल का मीन्स होता है कि हम वैल्यू दे रहे हैं, मतलब वैल्यू असाइन कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ आपको दिख रहा होगा ए इक्वल फाइव, यानी कि इसका वैल्यू हम लोग असाइन कर रहे हैं। लेकिन हम जब इक्वल इक्वल लिखते हैं तो ये इन दोनों को कंपेयर करता है, दोनों के बीच रिलेशन फाइंड करता है और ये देखता है कि इसका वैल्यू और इसका वैल्यू दोनों का वैल्यू सेम है या नहीं है, दोनों का वैल्यू इक्वल है या नहीं है। यहाँ बात सेम की होती है, यानी कि दोनों का वैल्यू सेम है या नहीं है, और एक इक्वल में हमारा ये वैल्यू असाइन किया जाता है। ओके, तो यही डिफरेंस है इक्वल में और इक्वल इक्वल में। इसीलिए याद रखिएगा जब भी आपको रिलेशन फाइंड करना या फिर दो नंबर्स को कंपेयर करना है कि दोनों बराबर है या नहीं है, तो आपको टू टाइम्स इक्वल इक्वल लिखना है। अगर मैं यहाँ फाइव कर दूँ तो अब ये हमें वन आउटपुट देगा because A equal equal B. Okay, C equal one आ रहा है तो ये हमारा सही। ओके ओके, उसी तरह यहाँ आप नॉट इक्वल लिख सकते हैं। ये आपका नॉट इक्वल, अभी तो इक्वल इक्वल है तो ये तो ये तो आपका फॉल्स हो जाएगा, यानी कि आउटपुट आपका ज़ीरो आएगा। सी इक्वल ज़ीरो आ रहा है, लेकिन अगर आप यहाँ टू कर देंगे तो आपका ये ट्रू हो जाएगा। बाकी जो बचा हुआ है greater than equal to less than equal to, ये आपका टास्क है, आप इसको कंप्लीट कीजिएगा। बहुत ही ईजी है। आई होप कि सभी के समझ में आ गया होगा ये relational operator. Thanks for watching this video.